Weekend Ka Vaar Ki Taiyaari Mein Jute शो के होस्ट सलमान, Is Baar Kise Milegi Salman की फटकार? वीकेंड आते ही TV reality show Bigg Boss के घर में Weekend Ka Vaar की तैयारी शुरू हो जाती है। तो आइए जानते हैं कि इस बार शो के होस्ट सलमान खान से घर के किस सदस्य को फटकार मिल सकती है। फटकार पाने वालों की रेस में सबसे आगे है निकी तंबोली का नाम। नॉमिनेशन टास्क के दौरान निकी द्वारा की गई हरकत पर सलमान उन्हें फटकार लगा सकते हैं। जैस्मीन भसीन जो बीते ही Episode में घर की नई कप्तान बनी है और कप्तान बनते ही उन पर भी गंभीर आरोप लगने शुरू हो गए हैं, तो यकीनन इस मुद्दे पर सलमान जैस्मीन की भी क्लास लगा सकते हैं। Abhinav Shukla का पराठे तलने और पराठे खाने वाला डायलॉग इस हफ्ते कई बार रिपीट हुआ। इसे लेकर सलमान अभिनव की चुटकी ले सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ रुबीना जिस तरह से अभिनव के गेम को कई बार उलझा देती हैं, इस बात को लेकर सलमान अभिनव को सलाह भी दे सकते हैं। कैप्टनसी टास्क के दौरान रुबीना पर अनफेयर संचालन का आरोप लगा था। सलमान रुबीना पर उठे सवाल पर भी बात कर सकते हैं। Pavitra Punia ने इस हफ्ते कंटेंट तो काफी दिया, लेकिन ऑन स्क्रीन एजाज के साथ रोमांटिक केमिस्ट्री शेयर करने वाली पवित्रा एजाज के कैप्टन बनते ही उनसे पेबैक की उम्मीद रखने लगी। इस बात को लेकर सलमान पवित्रा की भी क्लास लगा सकते हैं। वहीं बात करें एजाज की, तो कैप्टनसी के दौरान एजाज के बदले हुए बिहेवियर और निकी तंबोली से एजाज का कच्छा धुलवाना यकीनन शो के होस्ट को भी पसंद नहीं आया होगा और इस बात पर सलमान एजाज को भी फटकार सकते हैं। राहुल को यकीनन इस बार घर का विलन नहीं बनाया जाएगा, लेकिन निकी के साथ राहुल का बर्ताव जो रहा, उस बर्ताव को लेकर सलमान राहुल की तारीफ कर सकते हैं। नैना सिंह के लिए सलमान खान को शायद इस बार भी मोगैम्बो के चश्मे की जरूरत पड़े, क्योंकि पिछला Weekend Ka Vaar खत्म होते ही नैना सिंह अचानक से काफी एक्टिव नजर आई थी। उन्होंने एजाज से पंगा भी लिया था, लेकिन अगले ही दिन वो सारी गतिविधियां जैसे थम सी गईं। रेड जोन में जाते ही नैना पूरे हफ्ते दिखाई नहीं दी हैं। शार्दुल को कंसिस्टेंसी बरकरार ना रखने के लिए फटकार लगाई जा सकती है। शार्दुल जब घर में आए थे तो वो काफ़ी एक्टिव थे, लेकिन रेड जोन में जाते ही उनकी एक्टिविटी बिल्कुल भी दिखाई नहीं दी। वहीं जान कुमार को सलमान खान की फटकार इसलिए मिल सकती है क्योंकि उन्हें कई बार सलमान फटकार लगा चुके हैं, उसके बावजूद वो अब तक खुद को साबित नहीं कर पाए। अली गोनी घर के नए सदस्य बने हैं, सलमान उनका स्वागत भी कर सकते हैं। साथ ही राह भटकी जैस्मीन को ट्रैक पर वापस लाने के लिए सलमान उनकी तारीफ भी कर सकते हैं। Bigg Boss से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के जरिए हम तक जरूर पहुंचाएं।